तो दोस्तों फाइनली अभी टाइम आ गया है पापा को बाय बाय बोलने का। बाय साला चंद तुम?
ऐसी।
ये ऐसे बचली ना? बोला आप में से बहुत सारे लोग मुझे क्वेश्चन करते हैं कि आपके पापा फ़ौज में हैं कहाँ हैं? तो अभी मम्मी जवाब देगी। हेलो दोस्तों गुड मॉर्निंग नमस्ते प्रणाम आप सभी को और फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल sajwan vlog में। तो दोस्तों आज के व्लॉग की शुरुआत हो रही है सुबह के साढ़े सात बजे से और बहुत टाइम बाद आज मैं इतनी सुबह से व्लॉग बना रही हूँ क्योंकि आज पापा को जाना है वापस गुप्त काशी तो इसीलिए आज सुबह सुबह उठ गए सबके सब और हमारी स्पेशली डिमांड थी पापा से कि हमारे लिए पोहा बना के जाना क्योंकि पापा इतना अच्छा पोहा बनाते हैं ना तो अभी देखो सबके सब नाश्ता कर रहे हैं, यहाँ पे भी सब नाश्ता कर रहे हैं तो सबसे मिलाती हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारी माता श्री हमारे पिताश्री।
हेलो दोस्तों गुड मॉर्निंग नमस्ते प्रणाम। कैसे हो आप लोग? सब ठीक ठाक? तो आज हम सुबह सुबह पोहा खा रहे हैं।
हाँ।
इसके पापा ने जाना था तो सुबह बना लिया।
अब पापा को डकार भी आ गया।
और पापा को डकार भी आ गया और पापा बोल रहे मुझे खुद लग रही है मुझे खाने का मन नहीं कर रहा। उन्होंने तो थाली पूरी खत्म कर दिया। देखो मन तो मेरा नहीं कर रहा होगा जो गले से नहीं है नहीं जा रहा इन्होंने तो सपाचट कर दिया।
और मम्मी को देखो। मम्मी के गले में नहीं जा रहा है। हेलो पापा जी कैसा लग रहा है आपको?
गुड मॉर्निंग बढ़िया।
बढ़िया लग रहा है आप जा रहे हो? <laughs> ये बात के लिए। पापा जहाँ चाणा हुआ।
हाँ तब तो
और मम्मी के गले में नहीं जा रहा बोल देखो कितनी बड़ी चम्मच रख दी मम्मी ने।
नहीं जा रहा घोटा नहीं जा रहा नीचे।
और आज मैंने इतनी सुबह से मतलब व्लॉगिंग कर ली ना हमारी आँखें वैसे नहीं खुलती हैं तो आज भी देखो हमारी आँखें ऐसी हो रखी ना। और यहाँ पे भी सबके सब नाश्ता कर रहे हैं ये हमारी छोटी बहन शीतल ये हमारा छोटा भाई अनमोल स्कूल के लिए रेडी हो रखा और ये हमारी बुआ जी। बुआ कह रही है अभी नाश्ता नहीं करूँगी।
हेलो गुड मॉर्निंग अभी नहीं करूँगी दस बजे करती हूँ नाश्ता।
अच्छा ये शहरी लोग हैं ना देहरादून वाले तो ये सुबह सुबह नहीं करते मतलब नाश्ता तो यहाँ पे आग ताप रहे हैं बुआ जी।
हाँ। बहुत ठंड लग रही है यहाँ।
हाँ यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है ना तो बिना आग के तो हमारा जीवन संभव ही नहीं है। तो सुबह सुबह सबसे पहले आग जलानी है, उसके बाद ही और काम हो पाएगा। तो आप लोग सब क्वेश्चन कर रहे थे ना कि आपके पापा आर्मी में हैं या प्राइवेट जॉब में हैं तो अभी आपको मम्मी या पापा में से कोई भी जवाब दे देगा आपको, ठीक है? तो फ़िलहाल अभी मैं भी नाश्ता कर लेती हूँ, फिर उसके बाद मिलते हैं। तो दोस्तों, वैसे तो पहले भी मैं आप लोगों के बीच में इस बारे में बात कर चुकी हूँ, लेकिन अभी काफ़ी सारे नए लोग मेरे साथ जुड़ चुके हैं तो मैं उन लोगों के साथ भी शेयर करना चाहूँगी। तो आप लोगों ने पहले के व्लॉग्स में मेरा चेहरा देखा होगा तो जैसे मैं धूप में जाती थी ना तो बहुत ज़्यादा रेडनेस आती थी और इरिटेशन होती थी मुझे बहुत ज़्यादा। तो मैंने अपनी फ्रेंड को ये बात बताई तो उसने मुझे सजेस्ट किया Cureskin app कि वहाँ पे ऑनलाइन ट्रीटमेंट होता है और उसने भी वहाँ से ट्रीटमेंट कराया तो उसको भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तो पहले तो मुझे बिलीव नहीं हुआ यार, मैंने कहा ऑनलाइन कैसे ट्रीटमेंट हो सकता है, लेकिन आजकल आप लोगों को पता ही है सब चीज़ ऑनलाइन हो रही है तो फिर ट्रीटमेंट क्यों नहीं ऑनलाइन हो सकता है। तो मैंने Cureskin app डाउनलोड किया और मतलब उसमें पहले आपको बहुत सारे क्वेश्चन पूछेंगे आपके हेल्थ से रिलेटेड कि आप कौन कौन सी दवाइयाँ खाते हैं या फिर आपको कोई हेल्थ इश्यू है तो उस सब चीज़ पूछेंगे तो आपको उसका आंसर करना पड़ेगा। एंड वहाँ पे एक्सपर्ट डर्मेटोलॉजिस्ट बैठे रहते हैं जो कि आपके फेस को एनालाइज करते हैं, तो वो आपको एक फ्रंट फेस की फ़ोटो मांगेंगे एंड एक साइड फेस की फ़ोटो मांगेंगे। तो उसके बाद वो फेस को एनालाइज करने के बाद आपको पता चलेगा कि आपके फेस में कौन कौन सी प्रॉब्लम है, जैसे एक्ने, डार्क स्पॉट वगैरह। तो जैसे ही मतलब उन्होंने मेरा फेस एनालाइज किया तो पहले मुझे लगता था कि बस मुझे रेडनेस की ही प्रॉब्लम है और कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है मेरे फेस में। लेकिन जैसे उन्होंने मेरा फेस एनालाइज किया ना तो बहुत सारे रेड डॉट देखने को मिले हैं, जहाँ जहाँ पे रेड डॉट हैं तो इतनी सारे प्रॉब्लम मेरे फेस में थी जो कि मुझे पता नहीं थी। तो मैंने फेस का चेकअप कराया अच्छे से एंड उसके बाद मेरी एक किट बनती है तो वो किट मुझे लगभग 1200 के अराउंड पड़ी है। तो आपको मतलब आपके फेस के अकॉर्डिंग ही वो किट पड़ेगी। अगर आपके फेस में ज़्यादा पिंपल्स हैं या फिर ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं तो शायद उस हिसाब से ही आपकी किट बनेगी। तो वो ऑनलाइन डिलीवर हो जाएगी आपके घर तक और उससे सही में मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। जो मेरी इरिटेशन होती थी ना मुझे रेडनेस से तो मुझे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिला है और फ़ायदा आप लोग देख सकते हो लाइव। तो अभी मेरा फेस एकदम क्लियर है, एकदम क्लीन है, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है धूप में जाने से। तो मैं आप लोगों को पहले बता देती हूँ कि उस किट में मुझे क्या क्या मिला है। ये रहा वो किट और ये किट मुझे बहुत ही क्यूट लगा क्योंकि ब्लू कलर तो मेरा फेवरेट है ही वैसे भी। तो इसके अंदर आपको चार प्रोडक्ट मिलेंगे और यहाँ पे है सबसे पहले ये है फेस वॉश और उसके बाद है ये क्रीम है एक, ये डार्क स्पॉट वगैरह होंगे जहाँ पे, तो इसको आप रात को अप्लाई करके रख सकते हो। एंड जैसे आप धूप वगैरह में जाते हो तो ये सनस्क्रीन आपको मिली है, तो इसको लगा के आप बाहर निकल सकते हैं। और यहाँ पे है एक मॉइस्चराइज़र। तो ये चार प्रोडक्ट मुझे यहाँ पे मिले हैं और इनको लगाने के बाद ना सेम आप लोग भी मेरे चेहरे पे देख सकते हो कितने सारे चेंजेस आए हैं। तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया होगा कि उस किट में मुझे कौन कौन से प्रोडक्ट मिले हैं। और इस ऐप की एक ख़ास बात बता देती हूँ मैं आप लोगों को कि अगर आप इस ऐप को डाउनलोड करते हो और अगर आप अपना चेकअप करवाते हो तो चेकअप करने का कोई भी कॉस्ट नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो अगर आप ख़रीदने में इंटरेस्टेड नहीं हो तो आप अपना चेकअप करवा सकते हो। आप लोग देख सकते हो कि आपके फेस में कौन कौन सी प्रॉब्लम है। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, अपना चेकअप करवाइए, जानिए आपके फेस में क्या क्या दिक्कत है और आप वहाँ से ट्रीटमेंट भी करवा सकते हैं। तो दोस्तों फाइनली अभी टाइम आ गया है पापा को बाय बाय बोलने का। बाय बाय, फिर से आना, जल्दी आना।
बाय बाय।
हाँ पापा, हाँ
हाँ जल्दी आना है।
पहली तारीख जनवरी पहली तारीख।
हाँ ये अब
थर्टी फ़र्स्ट मनाने के लिए।
आला।
थर्टी फ़र्स्ट मनाने के लिए मनाने के लिए आना। बिराणी वेगे सेती पाली। बाय इथा भेटणो त इथा शर्माना जब तुम। बल बल।
किले जाओ तब।
ठीक है तब ठीक है बाय बाय।
फ़ोन कर दिया
हाँ। मम्मी हुई इमोशनल यहाँ पे।
ना ना ये मसला भयो त म।
<laughs> गला लाल भयो है ऐसी तो ही। थर्टी फ़र्स्ट बाय बाबा।
गलट गलट लाल भयो कि नहीं
हाँ ठीक है तब। Bye bye.
तो दोस्तों अभी फाइनली पापा को भी बाय बाय बोल दिया है और आप लोगों के क्वेश्चन का आंसर भी कर लेते हैं। काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन रहते हैं कि आपके पापा फ़ौज में है क्या? तो अभी मम्मी जवाब देगी इसका।
फ़ौज में है वो घना घोर बर्फ़ में वहाँ से फ़ोन भी नहीं मिलता फ़ोन उनके जमा हो जाते हैं।
हाँ हाँ। <laughs>
नहीं नहीं कहाँ प्राइवेट जॉब है उनकी?
हाँ प्राइवेट सेक्टर में पापा जॉब करते हैं और बहुत सारे लोग सोचते हैं कि फ़ौज में है, लेकिन ऐसा नहीं है।
आर्मी में नहीं है। प्राइवेट
फ़ौज में कहाँ एक एक दिन की छुट्टी मिलती है? पापा एक दिन की छुट्टी आते हैं कभी।
नहीं कहाँ से मिलेगी इतनी जल्दी छुट्टी? हो तो नज़दीक में तो फटाफट आ जाते हैं घर में।
हाँ। वही तो आप लोगों का सबका डाउट क्लियर हो गया होगा अब, ठीक है? <laughs> तो बुआ यहाँ पे आराम से पुपू तो ज़्यादा जड़ हुए हुए। पुपू या तो चूल्हे पर दिखानी या तो गाँव में पर दिखानी।
अरे धूप सेक रही हूँ सुबह सुबह की धूप।
हाँ बुआ यहाँ पे धूप सेक रही है, आराम से विटामिन डी ले रही है। तो अभी मैंने तो नाश्ता ही नहीं किया तब से, पता है मैं वीडियो बनाने पे लगी हूँ कभी एक की कभी दूसरे की, और मेरी चाय भी ठंडी हो गई, मेरा पोहा भी ठंडा हो गया है, तो अभी मैं भी नाश्ता कर लेती हूँ। तो दोस्तों आज मम्मी की ड्यूटी घर की ही है, घर पे ही आज मम्मी काम कर रही है, घास के लिए नहीं गई मम्मी।
हाँ रेस्ट क्या हो ना खाली नाम होता है घर में हूँ भला आज घर में तो ज़्यादा काम होता है।
हाँ घर में ही पूरा काम होता है। तो मम्मी यहाँ पे क्या लगा रहे हो आप?
मैं लगा रही हूँ ये प्याज जो कि इसके पापा लाए थे थोड़ा तो लगा लेती हूँ यहाँ पे देखते हैं।
प्याज की क्यारियाँ बना रही है मम्मी। हाँ बिल्कुल, और बुआ यहाँ से मम्मी को गाइड कर रही है, ये देखो।
बंदा।
<laughs> ये ठेकेदार साहब है यहाँ पे।
इनको दिहाड़ी नहीं मिलेगी अच्छा नहीं लगा इनको।
हाँ बुआ यहाँ पे देख रही है अच्छे से काम मम्मी का, तो और मम्मी यहाँ पे क्यारी बना रही है प्याज की।
हाँ।
तो दोस्तों जिस कद्दू के हमने कल रेठा खाया था ना, तो उसके बीज बुआ ने निकाल के रखे हुए हैं यहाँ पे, और इन बीजों के बारे में बुआ कुछ बता रही थी कल, बताओ बुआ।
हाँ ये ना बहुत पौष्टिक होते हैं। हम तो बचपन में भून के इनको खाते थे सर्दियों में।
अच्छा, और कद्दू भी खाते थे शाम को बता रहे स्कूल से आके।
और कद्दू भी शाम को स्कूल गया स्कूल से जब छुट्टी होती थी ना तो मेरी माँ उबाल के रखती थी कद्दू।
हाँ
इतना स्वादिष्ट होता था वो क्या बताए अब तो वो स्वाद बहुत कम था ना परिवार में कहाँ होता इतना खाना तब दो तीन टाइम के लिए।
कद्दू के टुकड़े। हाँ खाना नहीं था ना पहले के जमाने में उतना। हाँ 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 अच्छा।
एक टाइम खाते थे शाम को ऐसे ही टाल देते थे।
तो खाना नहीं होता था पहले तो, जो पीले वाला कद्दू होता था तो दादी उबाल के रखती थी और तब खाते थे एक एक कतर ना।
क्या करें तो? हाँ। हाँ। यहाँ जब स्कूल से आते थे तो।
हाँ तो कल मैं इनके बीज मतलब कद्दू काट रही थी तो बुआ ने ये बीज अलग करे, तो तब बता रही थी बुआ अपने जमाने की बातें।
हाँ। इसको हाँ इनको खाना चाहिए।
हाँ और कफलू भी खाते थे आप लोग ना।
सर्दी में। <laughs> कपलू सब कुछ।
हाँ
बाप रे कितनी चीज़ें खा रखे जड़ी बूटी।
हाँ पहले तो बहुत जड़ी बूटी अब हो गया बाहर।
बहुत कनाली कनाली की खिचड़ी और क्या क्या नहीं खाते थे वो क्या बोलते हैं उसके लिए?
हाँ कनाली भी बहुत खा रखी बुआ ने। हाँ तो जब भी बुआ यहाँ आती है ना तो लगी रहती है काम पे, यहाँ पे भी अभी दाल छानने पे लगी हुई है, ये देखो।
हाँ।
तो दोस्तों यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर आ रखे हैं सिल्ली गाँव से और अभी मैं सिंगर चाची के घर पे आ रखी हूँ।
हेलो दोस्तों प्रणाम।
ये देखो। हेलो बोला तुम भी बोला।
हेलो।
ये ये है हमारे सब्सक्राइबर।
हेलो दोस्तों प्रणाम।
ये हमारे सासू जी हैं जो कि बाहर रहते हैं दिल्ली से हैं।
हमार
ये हमारे सासू जी हैं इन्होंने मेरे को बुलाया यहाँ पे।
अच्छा
और ये हमारे देवर जी हैं जो कि हमारी वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं ये बच्चे।
अच्छा। ये चाचा जी हेलो।
दिल्ली से आ रखे।
हाँ दिल्ली से आ रखे हैं।
अच्छा। और सिली गाँव उस ठीक सामने दिख रहा है आपको वहाँ से ये लोग आ रखे हैं। तो कैसा लग रहा है आपको मिलके?
बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ।
चल भी ना तू भी बोल।
सब बोला ही कर लें याद करी था।
हमें तो बहुत खुशी हो रही है और आज हमारी बहन बीना भी आ रखी है वीडियो में जो कि बहुत
क्या बोले? हाँ भाई।
हाँ।
शर्मा रही है।
हाँ आज मैं भी अपनी दीदी को मिलने आई मैंने कहा मैं भी आ वीडियो में मैं भी दिखाई दे रही हूँ।
हाँ बिल्कुल।
इसको ढंग से देखना दोस्तों वीडियो में।
हाँ।
हाँ ये हमारी बहन सिली से।
हाँ मेरे भाई भी देखेंगे ना इसको इसको ढंग से देखना है।
हाँ ये देख लो। इनका ये देवो नहीं छोड़ते।
आप
तो मस्त करके यहाँ धूप में गप्पे मार रहे सबके सब। चलो ठीक है तब हाँ बाय बाय चाचा जी।
बाय रे जाओ बोला जी।
बाय बाय। आया तब आज वहाँ आज आया तब।
जाओ वा ए दियोर जी। जान तब वा।
आज ए हुआ तब। ठीक जी?
हाँ आज आयो वा पक्का।
पक्का?
हाँ पक्का।
ठीक है तब।
बने थी मोला कभी भी बोला तुम पक्का हमारे मोए हबार तुम
ये भी गाड़ी ये भी पैदा करो। हाँ ठीक है
अरे
चुप रही।
तब हाँ बाय।
चाय पीऊं तब।
बाय रे
हाँ।
जाओ ला बीना।
मोनिका से बात
अरे।
हाँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखो हमारी बुड्ढी घास लेके आ गई। बुड्ढी कैसा साला छन तुम?
ऐसी।
ये वो ऐसे बचली ना? बोला बोला ऐसे साला ये दूर बाहर लेना हाँ। पार फुंदा का बुड्ढी भी भी। हेलो बोला तुम भी।
हेलो का।
हेलो हेलो। चलो चलो। तो दोस्तों अभी हम सब्सक्राइबर से मिलके भी आ गए हैं और हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगा सही में। और अभी दिन के खाने की तैयारी हो रही है और दिन के खाने में हमने बना रखा है आज घर की दाल तो रैंस राजमा सारी मिक्स करके बना रखी है। तो यहाँ पे हमारी माता जी देखो चुलड़े पे बैठ रखी हैं।
देखो मैं कैसे खरोल रही हूँ ठंड भी हो रही है चूल्हे पे बैठी और जो हमारे सब्सक्राइब थे ना उनकी बातों से मुझे अभी हँसी आ रही थी।
हाँ। हाँ।
उनके हैं दो लड़के बड़े वाले का नाम सूरज है।
हाँ। तो मम्मी ने बोला उनके लिए लड़की नहीं देख रहे वाले?
हाँ चुप मेरे को बोलने दे।
हाँ बोल।
मैंने बोला बड़ा वाला लड़का इतना बड़ा हो गया उसके लिए लड़की देखो।
हाँ।
तो उसकी मम्मी ने पता क्या बोला? बोला कि वो सारे रात दिन आप ही को देखता रहता है वीडियो देखता है। <laughs> वो शादी नहीं कर रहा है।
आपकी वीडियो और मम्मी ने बोला ना कि उनको उनके लिए लड़की नहीं देख रहे तो उन्होंने बोला लड़की कहाँ से देखना पर वो खाली वीडियो ही देख रहा बोला आपकी। तो थैंक यू सो मच आपको भी आप हमारी वीडियो इतनी पसंद करते हैं। तो फ़िलहाल अभी मुझे बहुत ज़्यादा काम है कपड़े धुलने के लिए हैं दो बाल्टी। तो मम्मी तो खाना बना रही है मैं कपड़े धोने का काम कर लेती हूँ उसके बाद आराम से धूप सेकेंगे। दोस्तों अभी हमारा यहाँ पे दिन का खाना बन चुका है और दिन के खाने में आज देखो घर की दाल है घी संतरा मिर्च सब धाने हैं। पुफा की चौन पानी होने बैठी।
<laughs> सच्चे आ रहा पानी।
आजकल बुआ को घर का खाना मिल रहा है ना सब कुछ।
हाँ।
आनंद आ गया बुआ को भी।
दाल तोर की दाल।
हाँ। तो हम धूप में बैठ के ही खाना खाते हैं आजकल क्योंकि ठंड बहुत हो रही है तो आराम से धूप में खाना का आनंद लेते हैं।
इतना ज़्यादा घी खाओगे तो गला बैठ जाएगा।
हाँ गला बैठ जाएगा <laughs> और मम्मी नीचे बैठ रखी है ये देखो।
मम्मी यहाँ नीचे।
हेलो गाइस
हेलो गाइस
हेलो गाइस।
<laughs> तो मम्मी नीचे खा रही है हम लोग तो आराम से धूप में खाएँगे।
हेलो गाइस।
ठीक है दोस्तों आज के इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारा आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया तो like comment share and subscribe ज़रूर करें दोस्तों। मिलते हैं आपको नेक्स्ट इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय टेक केयर।